वैसे तो ट्रिप को सुकून से एंजॉय करने के लिए हर एक चीज की पहले से प्लानिंग बेहतर होती है लेकिन कुछ हर्टकर और अलग एक सपीरियन्स लेना है तो बिना किसी प्लानिंग रोड ट्रिप पर निकल जाएं बेशक थोड़ी बहुत दिक्कत होगी लेकिन निराश नहीं होंगे इसकी गारंटी है दिल्ली से जैकूर रोड ट्रिप जैकूर जाने के लिए दिल्ली से सुबह सुबह निकल लें ट्राफिक कम होने के साथ ही मौसम भी सही रहता है दिल्ली जैकूर नाशनल हाइवे से होते पिंक सिटी के नाम से मशूर जैकूर में भारत की कई एतिहासिक धरोहरे किले और महल देखने को मिलेंगे आम एरपोर्ट से लेकर हवा महल, सिटी पेलेस और सदा बहार रन्थम बॉर नाशनल पार्क यहां के पॉप्यूलर ट्राइवल डेस्टिनेशन्स हैं घूमने वाली जग है नीमराना फोर्ट दिल्ली जैकूर के रास्ते में ही है नीमराना फोर्ट जो हेरिटेज होटेल है खिले से होटेल में तबदील हुए नीमराना से सभी आधुनिक सुविधाई मौजूद है पार्टनर के साथ हो या प्रेंज के साथ यहां का एक सपीरियंस हर किसी के साथ यादगार रहेगा नीमराना पोर्ट प्रीवेडिंग डेस्टिनेशन के लिए भी परफेक्ट जगे है अलवर फोर्ट चैपूर रोड ट्रिप पर जाते हुए बीच में अलवर फोर्ट मिलेगा जो देखने लायक जगे है आसपास हरी भरी अरावली पहाडी अलवर फोर्ट के नजारे को बनाती है और भी ज्यादा खूबसूरत राजिस्थानी इतिहास और कल्चर को देखने के लिए यहाँ आए ये जगे फोटोग्राफी के लिहाद से भी बहुत ही बेहतरीन है एमपोरियम जैपूर में घूमते हुए सडकों के किनारे कई सारी आर्ट गालरीज और एमपोरियम देखने को मिलेंगे जहां से आप कपड़ों, जूलरी और सजावटी सामानों की खरीदारी कर सकते हैं इतना ही नहीं जैपूर को खास और हंडी क्रॉफिट चीजें के लिए भी जाना जाता है तो आप यहाँ से ट्रेडिशनल चीजें भी अपने साथ ले जा सकते हैं इन जगहों पर ले सकते हैं ब्रेक इस रोड ट्रिप पर आप मसालेदार राजिस्थानी डिशेज को एंजॉय कर सकते हैं इसके अलावा हाईवे पर जगह जगह धाबे भी मिलेंगे जहां पंजाबी डाल मक्नी से लेकर लचेदार पराठों का स्वाद लिया जा सकता है किन चीजों की करें पैकिंग बाइक से जा रहे हों या गाड़ी से बैक पैक में कुछ जरूरी सामान जैसे जैकेट, टी शर्ट, एक जीन्स, सनस्क्रीन, सनग्लासेज, स्टॉल, कैमरा और पानी की बोतल के अलावा फर्स्टेट का सामान भी जरूर साथ रखे